इस बजेट के लिए हमारे वित्तमंत्री स्रिमान अरून जेटली जी को रदय पुर्वग बहुत बहुत बधाई देता हूँ गाउं, गरीब, किसान, महलाएं और युवां इस बजेट का हमारा सबसे बड़ा फोकस है इनके जीवन में क्वालिटेटिव चेंज लाने के लिए इसमें कई योजनाय रखी गई है यह बजेट गरीबी से मुक्ति दिलाने के लिए समय बत और व्यापक रूपरेखा प्रस्तूत करता है किसानों की आयको दुगुना करने की दिशा में इस बजेट में कई अहेम कदम उठाए गए हैं उनमें से एक महत्वकून कदम है प्रधान मंत्री कृसी सिंचाय योजना जिसके तहत निवेश में अभूत पुर्व बढ़ोतरी की गई हैं और हर खेत को पानी पहुँचाने की दिशा में एक बहुत बड़ा प्रयास है गाउं के विकास में बिजली और सडक इस महत्वकों मैं और आप हम सब जानते हैं इस बजेट में 2019 2019 तक देश के हर गाउं को सडक से जोडने का एक बहुत बड़ा एहम संकल्प है प्रदान मंत्री ग्राम सडक योजना में अब तक की सबसे बड़ी धनराशी का आवटन किया गया है साथ ही साथ 2018 2018 तक हर गाउं में बिजली की सुविधा देने की वबस्ता की इस बजेट में सपस्ट रुप से है इससे ग्रामिन अर्थ वबस्ता को एक नई उर्जा मिलेगी गती मिलेगी और सामान्य मानवी के जीवन में बहुत बड़ा बड़लाव आएगा हमेश आप जानते हैं गरीब से गरीब को पूछो सामान्य से सामान्य व्यक्ति को पूछो उसका एक सपना होता है अपना घर हर गरीब का सपना है अपना घर मिलल क्लास हो नियो मिलल क्लास हो उसका सपना कैसा पुरा करेंगे सरकार के मदद के विना संभव नहीं है और इसलिए इस बजेट में वो सारे प्रावधान किये गए हैं जिसके कारण हाउसी इंसेक्टर को बल देगा और सामान्य से सामान्य मान्वी को घर देगा इसके अलावा किराय के घर में रह रहे हैं लोगों को किराय की राशी के उपर भी इंकम ट्रेक्ष में छूट में बढ़ोतरी की गई है पांच लाग तक की आये वाले व्यक्तियों के लिए आयकर में कमी की गई है हमारे देश में गरीबों के नाम पर राजनिती बहुत हुई आप यह जानकर के चौंक जाएंगे कि गरीब मां अपने बच्चों का खाना बनाने के लिए जो चूला जलाती है उसके कारण उसके और उसके बच्चों के स्वास्त पर गंभीर खत्रा पादा होता है जो इस विशे के एक्षपर्ट है जानकार लोग हैं उनका कहना है कि चूले के कारण उस धूले के कारण गरीब महिला के शरीर में एक दिन में 400 सिग्रेट का जो धूआ होता है उतना धूआ उसके शरीर में जाता है ऐसे गरीबी की रेखा के नीचे जीने वाले करोडों परिवारों को इससे मुक्ति दिलानी है और इसलिए ऐसे गरीब परिवारों को मुप्त मैं गैस कनेक्शन देने का एक बड़ा ही महत्पण नेड़ा हमने किया है पांच करोड गरीब परिवार जो आज चूला जलाते हैं उन्हें दूए से मुक्ति मिलेगी गरीब के स्वास्त को लाब होगा और परियावरण की भी सुर्क्षा होगी स्वास्त के एक्शेत्र में हमारी सरकार ने कई महत्पण कदम उठाराइए तरीकरी कभी-कभी एकाद बिमारी भी मद्यमबर के परिवार और गरीब की जिनगी तबाह कर देती है और इसलिए बिमारी के समय उस परिवार के साथ खड़े रहने का इस सरकार ने नेने किया है खास करके सीनियर सिटीजन वरिष्ट नागरीक जिनको इसकी सबसेज़ाद आवशकता होती है हमने उसके लिए भी योजनाय प्रस्तूत की है हमारा देश सुरक्षित रहे हर देशवासी सुरक्षा का एसास करे और उस बातों को ध्यान में रखते हुए सुरक्षा क्षेत्र में हमारी सेना सक्षम बने साइनिक सबल बने और आधुनिक सुरक्षा संसादनों से लेश हो डिटार्टमेंट के बाद बन रैंक बन पेंशन मिले भारत के अंदर डिफेंस मेनिफेक्टरिंग को और बल मिले और सेना को आधुनिक बनाने की दिशा में अनेक महत्वपुन काम हो वो इस बजेट में स्पष्ट किया गया है इस बजेट में आपने देखा होगा कि इन्फास्रक्षर में करीब करीब दो लाग करोड रुक्यों से भी अधिक प्रावधान किया गया है उसका फाइदा जो सीमावर्तिक शेत्र है जहां मारी सेनाय है तैनाथ है उनको जरूर मिलेगा भारत का युवा आगे बढ़ रहा है उसके रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए दो नई पहल फार्मलाइजिंग इन्फार्मल और एंप्लोईंग द अनएंप्लोईब इसे हम शुरू करने जा रहा है साती सात स्ट्र एप्स क्योंकि मिरा तो मंत्र है स्टर्र इंडिया स्टेंड अप्ट्रियंड तैक्स्टीर में प्रावदान दखे गए हैं हमारा देश का दलीत हमारा आदिवासी अब एंट्रपेस्टी साहता है उसके सपने हे वो जॉब स्पर नहीं वह जॉब creator बनना चाहता है उस सपने को साकार करने के लिए सरकार ने एक विशेश entrepreneur hub स्थापित करने का दिरने किया है देश का युवा वैस्विक्ट चुनवतियों का सामना करें और उसे शिक्षाओं और तालिम के खेत्र में वैस्विक्स तर के अवसर मिले इसके लिए पुराने कानुनों के नियमों को और बंधनों से हमारी शिक्षाओं दब गई है उसे उपर उठाकर सरकारी और निजिक शेत्र में दस-दस institutions को वैस्विक्स तर पर लाने के लिए एक challenge route के द्वारा चुना जाएगा शिक्षाओं और education के छेत्र में यह बहुत बड़ा एहम सुधार है उनको आर्थिक प्रात्मिक शिक्षा इसका भी उतना ही महत्वपवव है इतने सालों तक ज्यादातर सरकारों का प्रात्मिक शिक्षा के प्रसार के तरफ जो आवश्यक भी था लेकिन आज की चुनोतियों का अगर सामना करना है तो शिक्षा के प्रसार के साथ साथ सिक्षा में गुणात्मक परिवर्तन लाने की आवश्चता है गुणवत्ता पूर्ण सिक्षा मिले दूर सुदूर गाउं में रहने वालों को भी गुणवत्ता पूर्ण सिक्षा मिले उस पर हम बल हमारी सरकार हमेशा देश की जनता पर भरोसा रखने के पक्षमें रही है। हमें देश के नागरिकों पर आशंकाय नहीं करनी चाहिए। Income Tax Department के लोगों ने उनके प्रती सम्मान का भाव रखना चाहिए। और इसलिए income tax department की जो जटील प्रक्रियाओं से सामान्य नागरी को गुजरना पड़ता है उसे उसको मुक्ति मिलनी चाहिए व्यापारियां और professionals को जो तकलीब हो रही हैं उसे हमें मुक्ति दिलानी है इस budget में सामान्य आये वाले इस work को turnover को presumptive tax भर्णे से इन प्रक्रियाओं से मुक्ति मिल जाएगी यह एक बहुत बड़ा सरली करण इस tax budget system में किया गया है मैं फिर एक बार सिमान अरुन जेटली जी को बधाई देता हूँ और देश वासियों को विश्वाद दिलाता हूँ कि यह budget आपके सपनों के करीब हैं आपने सपनों को साकार करने के लिए सरकार की प्रतिवत्ता को पूरी ताकत के साथ योजना के साथ प्रस्तुत किया है बहुत बहुत धन्यवाद केसियार जी को मैंने फोन किया सुभा जैसे ही मेरे पास घटना की सूचना आई उनकी सरकार है मात्र ये गुहार लगाने के लिए कि law and order की situation ना हो मदद कीजिए मेरे क्योंकि law and order state का विशे है मुझे क्या कहा गया साहब busy है अभी बात नहीं कर सकते